जय जिनेंद्र दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम ऐसे स्थान पर चलते हैं जहां पर इस दुनिया की सबसे महंगी जगह को दीवान टोडरमल जी जैन ने मुगलों से खरीदा था। उन्होंने अठहत्तर हजार सोने की मोहरें देकर चार गज भूमि को खरीदा ताकि गुरु गोविंद सिंह जी के साहिबजादों का अंतिम संस्कार वहां पर किया जा सके। आज भी सिख समाज में उनकी टूटी फूटी हवेली को बहुत श्रद्धा भाव से देखा जाता है। आज तक किसी एक भूमि के टुकड़े का सबसे अधिक दाम चुकाया गया है, वो हमारे भारत में ही पंजाब में स्थित सरहिंद में और विश्व की सबसे महंगी भूमि को खरीदने वाले महान व्यक्ति का नाम था दीवान टोडरमल जी जैन। सिख धर्म में गुरु गोविंद सिंह जी के छोटे-छोटे साहिबजादों फतेह सिंह और जोरावर सिंह की शहादत की दास्तान शायद आप सबने कभी न कभी और कहीं न कहीं से सुनी होगी। यही सरहिंद के फतेहगढ़ साहिब में मुगलों के तत्कालीन फौजदार वजीर खान ने दोनों साहिबजादों को जीवित ही दीवार में चुनवा दिया था। दीवान टोडरमल जी जैन ने, जो कि इस क्षेत्र के एक धनी व्यक्ति थे और गुरु गोविंद सिंह जी एवं उनके परिवार के लिए अपना सब कुछ कुर्बान करने को तैयार थे, उन्होंने वजीर खान से साहिबजादों के पार्थिव शरीर की मांग की और वह भूमि जहां वह शहीद हुए थे वहां पर उनकी अंत्येष्टि करने की इच्छा प्रकट की। तब वजीर खान ने धृष्टता दिखाते हुए भूमि देने के लिए एक अटपटी और अनुचित मांग रखी कि इस भूमि पर सोने की मोहरें बिछाने पर जितनी मोहरें आएंगी वही इस भूमि का दाम होगा। दीवान टोडरमल जी जैन ने अपने सब भंडार खाली करके जब मोहरें भूमि पर बिछानी शुरू की तो वजीर खान ने धृष्टता की पराकाष्ठा पार करते हुए कहा कि मोहरें बिछाकर नहीं बल्कि खड़ी करके रखी जाएंगी। खैर, उन्होंने और भी मोहरें इकट्ठा की और अठहत्तर हजार सोने की मोहरें देकर चार गज भूमि को खरीदा ताकि गुरु जी के साहिबजादों का अंतिम संस्कार वहां किया जा सके। विश्व के इतिहास में ना तो ऐसे त्याग की कहीं कोई और मिसाल मिलती है, ना ही कहीं पर किसी भूमि के टुकड़े का इतना भारी मूल्य कहीं और आज तक चुकाया गया। जब बाद में गुरु गोविंद सिंह जी को इस बारे में पता चला तो उन्होंने दीवान टोडरमल जी जैन से कृतज्ञता प्रकट की और उनसे कहा कि वे उनके त्याग से बहुत प्रभावित हैं और उन्हें इस त्याग के बदले में कुछ मांगने को कहा। जरा सोचिए, दीवान टोडरमल जी जैन ने क्या मांगा होगा गुरु गोविंद सिंह जी से। दीवान जी ने गुरु जी से मांगा, उसकी कल्पना भी असंभव है। दीवान टोडरमल जी जैन ने गुरु जी से कहा कि यदि कुछ देना ही चाहते हो तो कुछ ऐसा वर दीजिए कि मेरे घर पर कोई पुत्र न जन्म ले और मेरी वंशावली यहीं मेरे साथ ही समाप्त हो जाए। इस अप्रत्याशित मांग पर गुरुजी साहेब सब लोग हक्के बक्के रह गए। गुरुजी ने दीवान जी से इस अद्भुत मांग का कारण पूछा तो दीवान जी का उत्तर ऐसा था जो रोंगटे खड़े कर देगा।
दीवान टोडरमल जैन ने उत्तर दिया कि गुरुजी, यह जो भूमि इतना महंगा दाम देकर खरीदी गई और आपके चरणों में न्यौछावर की गई है, मैं नहीं चाहता कि कल मेरी आने वाली नस्लों में से कोई कहे कि यह भूमि मेरे पुरखों ने खरीदी थी। यही थी निस्वार्थ त्याग और भक्ति की आज तक की सबसे बड़ी मिसाल, जिसको कि इतिहास से ही मिटा दिया गया था। तोड़ मरोड़ कर श्री टोडरमल जी को ही अन्य समाज का बना दिया गया। यह बहुत दुखद है। आज किसी धार्मिक स्थल पर चार ईंट लगवाने पर भी लोग अपने नाम की पट्टी लगवाते हैं, एक पंखा तक लगवाने पर उसके परों पर अपना नाम छपवाते हैं। हमारे पुरखों ने जो बलिदान देकर गए हैं वह अभूतपूर्व है और इन्हीं बलिदानों के कारण ही हम लोगों का अस्तित्व अभी तक है। हवेली टोडरमल गुरुद्वार फतेहगढ़ साहिब के परिसर में स्थित है। यह जगह सत्रहवीं शताब्दी में बनाई गई थी और इसे जहाज हवेली या जहाज महल के नाम से भी जाना जाता है। टोडरमल मुगलों के शासनकाल के दौरान सरहिंद के शासक नवाब वजीर खान के दरबार में दीवान थे। हालांकि टोडरमल को वजीर खान के क्रोध का खामियाजा भुगतना पड़ा और उन्हें और उनके परिवार को जल्द ही हवेली छोड़नी पड़ी और खुद गुमनामी में चले गए। जीर्ण शीर्ण इमारत ही उनकी एकमात्र याद थी। आने वाले वर्षों में हवेली तेजी से जर्जर हो गई और कई स्थानों पर ढह गई। हालांकि यह बंदा बहादुर द्वारा सरहिंद में तोड़फोड़ से बच गया और सिख संघ के शासन काल के दौरान दीवान टोडरमल के सम्मान से हवेली को अछूता छोड़ दिया गया था। यह हवेली फतेहगढ़ साहिब से सिर्फ एक किलोमीटर दूर सरहिंद रूपनगर रेलवे लाइन के पूर्वी किनारे पर हरनाम नगर में स्थित है और अब इसे पंजाब सरकार और I N T A C H की मदद से एस जी पी सी द्वारा अपने कब्जे में ले लिया गया है और इसका जीर्णोद्धार किया जा रहा है। दोस्तों, ऐसी ही जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।